हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे, हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट इडियम्स फ्रेजेस। दोस्तों आपको इस बार जो है मेरा मिशन जो 90 प्लस का है इस बार मैं ला के ही रहूँगा, इसलिए आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट idioms phrases जो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर साल board में पूछे जा रहे हैं दोस्तों। ये अगर आज की वीडियो में आप ये पढ़ लेते हैं ना तो दोबारा यहाँ पे idioms फ्रेजेस पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं यहाँ पे ट्वेंटी बताऊंगा, ट्वेंटी idioms फ्रेजेस बताऊंगा जो आप याद कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट चांस है, सौ परसेंट मैं गारंटी देता हूँ कि इससे बाहर नहीं आएगा। ये आप ध्यान दे के चले। मात्र बीस क्वेश्चन, बीस मतलब बीस आपको याद करना है, ठीक, और उतने में आपका फंस जाएगा और इंग्लिश में आपका जो है पूरे के पूरे चार नंबर फिक्स हो जाएंगे, क्योंकि चार नंबर का पूछा जाता है। और बाकी आगे की सीरीज में मैं एंटोनियम, सिनोनियम सारे में ला, लाता रहूंगा। तो वीडियो को फुल वॉच करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मिशन नब्बे प्लस का इस बार हमारा है, हर स्टूडेंट का जो मुझसे जुड़ा हुआ है, हमारे चैनल से जुड़ा हुआ है, उसको इस बार नब्बे प्लस लाना ही है। तो यहाँ पे इसी के दौर में चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा है all in all. All in all आपको यहाँ पे शब्द से ही पता चल रहा होगा, ऑल इन ऑल मतलब जो सब कुछ हो, सर्वे सर्वा। आप यहाँ पे सर्वे सर्वा हो सकता है। उसके बाद आप लिख सकते हैं the district magistrate has all all in all in my district, मतलब वही सर्वे सर्वा है, वही सब कुछ है। या आप कोई राजा के बारे में लिख सकते हैं, पीएम मोदी के बारे में लिख सकते हैं, कोई भी लिख सकते हैं। फिर उसके बाद है at sixes and and seven, इसका मतलब होता है तितर बितर होना, मतलब बिखर जाना। एन एप्पल ऑफ डिस्कार्ड, झगड़े की जड़ होना। यहाँ पे इसका जो होगा वो होगा झगड़े की जड़ होना, ठीक। नेक्स्ट जो दिया हुआ at dagger drawn, at dagger drawn का मतलब आपका क्या होता है? एट ड्रैगर ड्रोन का मतलब होता है घोर शत्रुता। फिर नेक्स्ट है एन एक्स टू ग्रिंड, इसका मतलब क्या होता है? अपना स्वार्थ सिद्ध करना, ठीक है, इसका मतलब होता है अपना स्वार्थ सिद्ध करना। एंड नेक्स्ट जो दिया हुआ है अगेंस्ट the rainy day, इसका मतलब जो होता है ये होता है बुरे दिनों के लिए, मतलब अगेंस्ट the rainy day बुरे दिनों के लिए। उसके बाद एट द इलेवेंथ आवर, इसका मतलब होता है अंतिम समय में। अब तो ऑप्शनल पूछा जाने लगा है तो इसको आपको आसान हो गया है, तो इसका आप अंग्रेजी पढ़ लेंगे तो इससे आप जवाब दे सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे a black sheep, a square deal, इसका मतलब होता है साफ सौदा। ए ब्लैक सीप, इसका मतलब होता है बदनाम व्यक्ति। ए ब्लैक सीप बहुत बार पूछा गया है दोस्तों, इसे आप हंड्रेड परसेंट, या आप ए नहीं पूछा जाएगा ब्लैक सीप ही पूछ लेता है, ये आप तैयार करके चल लीजिए, क्योंकि जिसपे मैं टिक लगा देना वो पूछा जा सकता है, ठीक है, ये इसका ज़्यादा चांसेस है। बाकी तो आपको ट्वेंटी पूरे पढ़ने, क्योंकि मैं हंड्रेड में से ट्वेंटी निकाल के लाया हूँ तो बहुत ज़्यादा ही निकाल लिया हूँ। तो यहाँ पे इतना तो आपको पढ़ना है, बाकी ये वाले आपको बहुत ज़्यादा पढ़ लेने जिन पे मैं टिक लगा दूंगा। ए बेड ऑफ रोजेस, फूलों की सेज, एन ओपन सीक्रेट, खुला रहस्य तैयार कर लीजिए। अबव बोर्ड मतलब होता है स्पष्ट व्यक्ति। उसके बाद होता है ए टर्न कोट, दल बदल। ए रेड लेटर डे, इसका मतलब होता है खुशी का दिन। नेक्स्ट है ए वाइट एलिफेंट, अत्यधिक खर्चीला, ये भी बहुत बार पूछा गया है दोस्तों। एट लार्ज मतलब होता है स्वतंत्र, एट रैंडम मतलब होता है बिना किसी व्यवस्था के, ये भी आप ध्यान देके चलिएगा। नेक्स्ट है उसके बाद बैग एंड बैगेज, ठीक है, बैग एंड बैगेज मतलब होता है बोरिया बिस्तर के साथ। नेक्स्ट जो दिया हुआ है बैग एंड बैगेज के बाद बीट अबाउट द बुश मतलब घुमा फिरा के बातें करना, ये वाला पूछा जाता है दोस्तों, बीट अबाउट द बुश, तो तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट है by hook or by crook, उचित या अनुचित तरीके से। नेक्स्ट है बरी द हैचेट, पुरानी शत्रुता भुला देना। नेक्स्ट है ब्रिंग द बुक मतलब सजा देना। बाई लीप्स एंड बाउंड, दिन दूनी रात चौगुनी, तो कोई यहाँ पे आप लिख सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पे नेक्स्ट है जो by leaps and bound, black and white, black and white का मतलब होता है लिखित, बहुत बार पूछा गया दोस्तों, इसे भी तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट है die and harness, die and harness का मतलब होता है कर्तव्य करते हुए मर जाना, इसका मतलब यही होता है दोस्तों। तो बस आज के वीडियो में मैंने यहाँ पे जो ट्वेंटी बताया, इसका पीडीएफ आपको जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन होइए और ये पीडीएफ आप डाउनलोड कीजिए, इसे तैयार कीजिए, आपको लिखने की कोई कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों बस आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मिशन नब्बे प्लस मार्क्स इस बार हमारा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका भी आ जाएगा, तो तैयार रहिए इसके लिए। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।